क्लास 11 चैप्टर 11 आधुनिकीकरण के रास्ते। आज हम लोग इस चैप्टर में चीन के बारे में पढ़ेंगे। चीन का आधुनिक इतिहास संप्रभुता की एक पुनर्प्राप्ति, यानी फिर से वह अपनी संप्रभुता को प्राप्त किया और विदेशी कब्जे के अपमान का अंत उन्होंने किया। दरअसल चीन के बारे में ज़रा समझ लीजिए कि चीन पर यूरोपीय लोगों ने भी अपना उपनिवेश कायम किया था, जापान ने भी किया था, और चीन को यूरोपीय लोगों ने तारभुज की नीति को अपनाकर मिल बांट करके खाया था। चीन के जमीन को नहीं खाया था बल्कि मुनाफा को कमाया था। और चीन इन सब चीजों से अपना सुधार करते हुए, ठीक है, एक नए गणतंत्र के राह पर महान और पहले राष्ट्राध्यक्ष सन यात सेन के नेतृत्व में गणतांत्रिक सरकार की स्थापना किया था। जरा देखिए, चीन के विकास को संभव करने वाले चारों ओर घूमता हुआ एक सवाल है। अब इसको तीन नजरिए से आप देख सकते हो। पहला, कांग योवेल या लियांग किचाऊ जैसे जो ये आरंभिक सुधारक थे और इन्होंने पश्चिमी चुनौतियों का सामना करने के लिए पारंपरिक विचारों को नए और अलग तरीके से इस्तेमाल किया। यानी यहाँ भी इन्होंने अपने समाज को सुधारने के लिए जितना हो सके बाहरी तत्वों का, बाहरी ज्ञान का अपनाया, उसको अपने समाज में इस्तेमाल किया। उसके बाद चीन की कम्युनिस्ट पार्टी युगों युगों की जो असमानता थी उसको खत्म करने के लिए और विदेशियों को बाहर खदेड़ देना चाहती थी। वे यह नहीं चाहते थे कि यहाँ पर एक भी विदेशी रहे जिसके कारण हमारे यहाँ असमानता का जहर फैल जाए, बल्कि हमारे देश में तो उल्टा हो रहा है। तो आधुनिक चीन की शुरुआत 16वीं और 17वीं सदी में पश्चिम के साथ उसका पहला सामना होने के समय से माना जा सकता है, जबकि जेसुइट मिशनरियों ने खगोल विद्या और गणित जैसे पश्चिमी विज्ञानों को वहां पहुंचाया और इसका तात्कालिक असर तो सीमित था, पर इसने उन चीजों की शुरुआत कर दी जिन्होंने 19वीं सदी में जाकर तेज गति पकड़ी। जब ब्रिटेन ने अफीम के फायदेमंद व्यापार को बढ़ाने के लिए सैन्य बलों का इस्तेमाल किया और इसका इस्तेमाल करते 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 चीनियों के बीच अफीम का लत पकड़ा दिया जब चीनी लोग अफीम के नशे का शिकार होने लगे तो इनका समाज अस्त व्यस्त हो गया, इसका शासक तबाह हो गया, इनके पास लड़ाके की कमी हो गई और इनका क्षेत्र इसी तरह से अंग्रेजों ने हड़प लिया। लेकिन इसी बीच इनका पहला अफीम युद्ध अठारह सौ उनचालीस ईस्वी से 1942 ईस्वी के बीच होता है और इसने सत्ताधारी क्विंग राजवंश को कमजोर कर दिया, साथ ही साथ सुधार और बदलाव की मांग को मजबूती दिया। अफीम का व्यापार। चीनी उत्पादों जैसे चाय, रेशम और चीनी मिट्टी के बर्तनों की मांग ने लगातार व्यापार में असंतुलन की भारी समस्या खड़ी कर दी। पश्चिमी उत्पादों को चीन में बाजार नहीं मिला, जिसकी वजह से भुगतान चांदी में करना पड़ता था और ईस्ट इंडिया कंपनी एक विकल्प मिल गया। क्या विकल्प मिला ईस्ट इंडिया कंपनी को? अफीम। यह हिंदुस्तान के कई हिस्सों में बहुत आराम से उगती थी। अब देखिए भारत का कैसे इसका साथ संबंध जुड़ गया हिंदुस्तान का। क्योंकि अंग्रेज इस वक्त हिंदुस्तान में तो बड़े बढ़िया से और गहरे तरीके से पैठ बनाए हुए थे, अब वे आसपास के इलाकों में भी अपना नजर गड़ा करके व्यापार करना चाह रहे थे। तो इसी शिकार करने के क्रम में चीन का भी शिकार कर डाला इन्होंने, अफीम का लत पकड़ा करके। चीन में अफीम बेचने के जरिए वे चांदी कमाकर कैंटन में उधार पात्रों के बदले कंपनी के प्रतिनिधियों को देने लगे और इस तरह से कंपनी उस चांदी का इस्तेमाल ब्रिटेन के लिए चाय, रेशम और चीनी मिट्टी के बर्तन खरीदने के लिए करती थी। ब्रिटेन, भारत और चीन के बीच यह उत्पादों का एक ट्रायंगल व्यापार हो गया था, समझ सकते हो। यानी ब्रिटेन तीन तरीके से इस्तेमाल करता था, खुद ब्रिटेन, एक भारत और चीन, यहां से व्यापार करता था। कांग यूएई और लियांग के चाओ जैसे क्विंग सुधारकों ने व्यवस्था को बहुत मजबूत बनाने की ओर ध्यान दिया और उन्होंने आधुनिक प्रशासकीय व्यवस्था और नई सेना और शिक्षा के व्यवस्था के पुनर्निर्माण के लिए नीतियां बनाई। साथ ही संवैधानिक सरकार की स्थापना के लिए स्थानीय विधायकों का भी गठन किया और उन्होंने चीन को उपनिवेशीकरण से बचाने की जरूरत भी महसूस की। उपनिवेश बनाए गए देशों के नकारात्मक जो विचार थे उसका चीन पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा। 18वीं सदी में पोलैंड का बंटवारा सर्वाधिक एक बहुचर्चित उदाहरण था। यहाँ तक कि 1890 के दशक में पोलैंड शब्द का इस्तेमाल क्रिया के रूप में किया जाने लगा। बोलान का बोलान का ऊ का मतलब था हमें पोलैंड के लिए। भारत का उदाहरण भी सामने था और विचारक लियांग किचाऊ का यह मानना था कि चीनी लोगों में एक राष्ट्र की जागरूकता लाकर ही चीन पश्चिम का विरोध कर पाएगा और यही काम चीन ने किया। ठीक है, यही काम चीन ने किया, भारत पीछे रह गया। 1903 ईस्वी में उन्होंने लिखा कि भारत एक ऐसा देश है जो किसी और देश का नहीं बल्कि एक कंपनी के हाथों में बर्बाद हो गया है, और वह कंपनी है ईस्ट इंडिया कंपनी। वे ब्रिटानियों की ताबेदारी करते हैं और अपने लोगों के साथ क्रूर होने के लिए हिंदुस्तानियों की आलोचना करते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी में काम करते हुए। तो इनके इतिहास ही तो बर्बादी वाली इतिहास थी, जो ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर चापलूस थे, नौकर थे, एजेंट थे, जो अपने आप में कभी राजा कहलाते थे, अपनी जमींदारी पेश करते थे। इन्हीं लोगों ने इसको बर्बाद कर डाला। तो यह सब तर्क जो है आम आदमी को खासा मजा लगने लगा, आकर्षित किया, और चीनी लोग इसे देखते थे, सीखते थे। ब्रिटानिया चीन के साथ युद्ध करने में भारतीय जवानों का इस्तेमाल करता था। कौन? ब्रिटेन। इन सबसे अधिक कईयों ने यह महसूस किया कि परंपरागत सोच को बदलने की जरूरत है। देखिए, मैं आप लोगों को यही बातें हमेशा प्रेरित करता रहा हूं कि आप लोग अपनी पुरानी मानसिकता को त्यागिए, जातिवादी मानसिकता को त्यागिए, घृणित धार्मिक कर्मकांडों की मानसिकता को त्यागिए। जब तक आप परंपरागत विचार में बदलाव नहीं लाएंगे तब तक आपका विचार विकास की तरफ नहीं जाएगा, बल्कि विनाश की तरफ चला जाएगा। और इस विनाश में सारे लोग शामिल हैं, सारे धर्म के लोग शामिल हैं। अब लेकिन कुछ धर्म है जो इससे ऊपर उठ चुका है, कुछ लोग हैं जो बदलाव चाहते हैं, तो कुछ लोगों को साथ देने के लिए और भी लोगों की आवश्यकता है, तभी देश विकास के रास्ते पर चलेगा। कन्फ्यूशियसवाद चीन में एक प्रमुख विचारधारा रही है। यह विचारधारा कन्फ्यूशियस और उनके अनुयायियों की शिक्षा से विकसित हुआ। दरअसल इसका दायरा एक अच्छे व्यवहार, व्यवहारिक समझदारी और उचित सामाजिक संबंधों के सिद्धांत पर आधारित था। फिर वही बात है, ये बौद्धिक दृष्टिकोण की ओर चला गया, बुद्ध के नैतिकता की तरफ चला गया, और इसने क्या किया, चीनियों के जीवन के प्रति रवैये को प्रभावित किया। उन्होंने सामाजिक मानक दिए और इसी सोच से चीनी राजनीतिक सोच और संगठन का आधार बन गया। लोगों को नए विषयों पर प्रशिक्षित करने के लिए विद्यार्थियों को कहाँ भेजा गया? फिर ये देखिए, चीन भेजता है अपने विद्यार्थियों को जापान, ब्रिटेन और फ्रांस में पढ़ने के लिए भेजा। किस लिए? ताकि ये वहां पर आधुनिक शिक्षा प्रणाली को सीखे और यहाँ आकर के अपनाए। कर्मकांड को नहीं अपनाना है, अफवाह को नहीं अपनाना है। देखिए, वे नए विचार सीखकर वापस आए और 1890 के दशक में बड़ी तादाद में, बड़ी संख्या में चीनी विद्यार्थी पढ़ने के लिए जापान गए। वे न केवल नए विचार वापस लेकर आए, बल्कि गणतंत्र की स्थापना करने में उन्होंने अग्रणी भूमिका निभाई। चूंकि चीनी और जापानी भाषा एक ही चित्रलिपि का इस्तेमाल करती है, तो चीन ने जापान से न्याय, अधिकार और क्रांति कि यूरोपीय विचारों के जापानी अनुवाद लिए। यह एक तरह से पारंपरिक संबंधों का उलट जाना था और यही काम हमारे हिंदुस्तान में बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ने किया। मैं इसलिए इनका नाम ले रहा हूं कि इन्होंने पूरे समाज को एक छोटे से तबके से लेकर एक बड़े तबके तक की मजबूती के लिए, आधारभूत संरचना में मजबूती देने के लिए संविधान के निर्माण कार्य को पूर्ण किया। तो आप यहां देखिए क्या होता है। 1905 ईस्वी में रूसी और जापानी युद्ध होता है, तो बाद में कुछ हद तक यहाँ पर सदियों पुराने चीनी परीक्षा प्रणाली समाप्त कर दी गई और जो प्रत्याशियों को अभिजात सत्ताधारी वर्ग में दाखिला दिलाने का काम करती थी। परीक्षा प्रणाली में क्या था? अभिजात सत्ताधारी वर्ग में प्रवेश देख सकते हैं आप कैसे, तो परीक्षा दीजिए और प्रवेश पाइए। परीक्षा विभिन्न स्तर पर होती थी, ठीक है। आठ भाग वाला निबंध निर्धारित था। तीन साल में, हर तीन साल में दो बार उस परीक्षा लिया जाता था। परीक्षा को पहले स्तर की परीक्षा में केवल एक दो परसेंट लोग चौबीस साल की उम्र तक पास हो जाते थे, वे सुंदर प्रतिभा बन जाते थे। फिर उसके बाद डिग्री मिलती थी और अमीर वर्ग में प्रवेश मिल जाता था, ठीक है। गणतंत्र की स्थापना 1911 ईस्वी में मांचू साम्राज्य समाप्त कर दिया गया और सन यात सेन के नेतृत्व में गणतंत्र की स्थापना हुई। वे निर्विवाद रूप से आधुनिक चीन के संस्थापक माने जाते हैं। कौन? तो सन यात सेन, याद रखेंगे। वे एक गरीब परिवार से थे और उन्होंने मिशन स्कूलों में शिक्षा ग्रहण की और जहां उनका परिचय लोकतंत्र और ईसाई धर्म से हुआ। और फिर उन्होंने आगे डॉक्टर की पढ़ाई की, यानी डॉक्टरी की पढ़ाई की, और वे चीन के भविष्य को लेकर बड़ा ही चिंतित रहते थे। उनका कार्यक्रम तीन सिद्धांत पर आधारित था, सान, मीन और चुई। ये सिद्धांत उनका फेमस हुआ। इस चीज को आपको याद रखना है, आपका प्रश्न ऑब्जेक्टिव रहेगा और ये पूछेगा। ये तीन सिद्धांत का अर्थ है राष्ट्रवाद, इसका अर्थ था मांचू वंश, जिसे विदेशी राजवंश के रूप में देखा जाता था, कहता है उसको सत्ता से हटा देना, और गणतंत्र यानी गणतांत्रिक सरकार की स्थापना करना। समाजवाद जो पूंजी का नियमन करे और भूस्वामित्व में बराबरी लाए। तो इस तरह से इन्होंने सामाजिक और राजनीतिक हालात जो डावाडोल बन बन गया था उसको इन्होंने सुधार लिया। हालांकि चीन ब्रिटानियों के नेतृत्व में हुई जीत में विजयी देशों का सहयोगी था, पर उससे हथियार लिए गए। ये उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में जो बीजिंग की लड़ाई होती है इसके बाद है। इतना ही नहीं, क्रांतिकारियों ने देश के संसाधनों पर कब्जा कर लिया, चीनी क्रांतिकारियों ने।
और उसके बाद विदेशियों को भगाने, असमानताएँ हटाने, गरीबी कम करने का नारा दिया। उन्होंने लेखन में एक ही भाषा का इस्तेमाल किया। पैरों को बांधने की प्रथा, औरतों की अधीन, अधीनस्थता के खात, खात्मे, शादी में बराबरी दे दिया गया, गरीबी खत्म करने के लिए आर्थिक विकास जैसे बहुत सारे सुधारक काम किए। तो गणतांत्रिक क्रांति के बाद देश में उथल पुथल का एक नया दौर शुरू हुआ और कुओमिंतांग जो नेशनल पीपुल्स पार्टी था और चीनी कम्युनिस्ट पार्टी दोनों ही मुल्क को एकताबद्ध करने और इस देश के भविष्य को मजबूती देने के लिए तो उसके लिए स्थिरता का लाना बहुत जरूरी हो गया था। तो ये महत्वपूर्ण ताकत के रूप में उभरे। सन यात सेन के विचार कुओमिंतांग के राजनीतिक दर्शन का आधार बने। उन्होंने कपड़ा, खाना, घर और परिवहन इन चार बड़ी जरूरतों को रेखांकित किया। सोचिएगा, हम लोग भी आज यही बातें करते हैं, रोटी, कपड़ा और मकान, है ना? हम लोग करते हैं ना। वही चीज है जो आधारभूत संरचना है, उस पर हमें जोर देना है। इस तरह से कुओमिंतांग एक महत्वपूर्ण नेता बनकर उभरे और उन्होंने सैन्य अभियान के जरिए वार लॉर्ड्स को, स्थानीय नेता जिन्होंने सत्ता छीन ली थी, और उसको कंट्रोल में कर लिया, साम्यवादियों को खत्म कर डाला और इस तरह से उन्होंने इहलौकिक कन्फ्यूशियसवाद की हिमायत की। लेकिन इसके साथ ही इस चीन में सैन्यीकरण को भी तरजीह दिया जाने लगा, मतलब मास लेवल पर सेना का विकास किया जाना, सेना की भर्ती को बढ़ावा देना, ठीक है। और फिर देखेंगे आगे कि उनकी प्रवृत्ति और आदत का विकास एक एकताबद्ध तरीके से हुआ। उन्होंने महिलाओं को चार सद्गुण पैदा करने के लिए प्रोत्साहित किया। पहला, सतीत्व, रूप रंग, वाणी और काम। उनकी भूमिका को घरेलू स्तर पर ही देखने पर जोर दिया, यहाँ तक कि उनके कपड़ों की किनारियों की लंबाई भी प्रस्तावित की। कुओमिंतांग का सामाजिक आधार शहरी इलाकों में था, इसका जो आधार था वह औद्योगिक विकास धीमा और गिने चुने क्षेत्रों में था। संघाई जैसे शहरों में 1919 ईस्वी में औद्योगिक मजदूर वर्ग उभर रहा था और इनकी संख्या 5 लाख थी। लेकिन इनमें से कुछ ही परसेंट मजदूर जहाज निर्माण और आधुनिक उद्योग में काम कर रहे थे, लेकिन ज़्यादातर लोग नगण्य शहरी व्यापारी और दुकानदार ही हुआ करते थे। तो शहरी मजदूरों और ख़ास तौर से महिलाओं को बहुत कम वेतन मिलता था। काम करने के टाइम्स बहुत अधिक लंबे थे, काम करने की परिस्थितियां भी बहुत खराब था। तो जैसे जैसे व्यक्तिवाद बढ़ा तो महिलाओं के अधिकार, परिवार बनाने के तरीके और प्यार मोहब्बत की चर्चा, इन सब विषयों को लेकर सरोकार बढ़ते चले गए। सामाजिक और सांस्कृतिक बदलाव में हम स्कूल और विश्वविद्यालयों के फैलने में मदद मिली। पैकिंग विश्वविद्यालय की स्थापना 1902 ईस्वी में हुई। पत्रकारिता फली फूली, जो कि इस नई सोच के प्रति आकर्षण आईना थी।
साओ तोवाफेन द्वारा संपादित लोकप्रिय लाइफ वीकली इस नई विचारधारा की प्रतिनिधि थी। इसने अपने पाठकों को नए विचारों से साथ ही गांधी और तुर्की के आधुनिकता पसंद नेता कमाल अतातुर्क से अवगत कराया, यानी बाहरी तत्वों का इन्होंने भरपूर फायदा लिया। 1935 ईस्वी का संघाई। संघाई में एक कला अमेरिकन तुरेही वादक बक क्लेटन अपने जैज और ऑर्केस्ट्रा के साथ विशेषाधिकार प्राप्त प्रवासी की जिंदगी जी रहे थे, लेकिन वह काला था और एक बार कुछ गोरे अमेरिकियों ने उसे और उसके वाद्य मंडली के सदस्यों के साथ मारपीट करके उन्हें उनके गाने वाले होटल से बाहर निकाल दिया। सो अमेरिकी होने के बावजूद खुद नस्ली भेदभाव का शिकार होने के कारण चीनियों के दुख दर्द के साथ उनकी गहरी सहानुभूति थी। गोरे अमेरिकियों के साथ हुई अपनी लड़ाई जिसमें वे जीत गए के बारे में वह लिखते हैं, चीनी तमाशबीनों ने हमारे साथ ऐसा बर्ताव किया जैसे हमने उसका अभिष्ट काम संपन्न किया हो, और घर पहुंचने तक रास्ते भर वे किसी विजेता फुटबॉल की टीम की तरह हमारा अभिनंदन करते रहे। चीनियों की गरीबी और कठोर जीवनचर्या के बारे में वह लिखते हैं कि मैं कभी-कभी देखता हूं कि 20 या 30 कुली मिलकर किसी बड़े भारी ठेले को खींच रहे हैं, जो कि अमेरिका में किसी ट्रक द्वारा या घोड़े द्वारा खींचा जाता है। ये लोग इंसानी घोड़ों से कुछ अलग नहीं लगते। पूरा काम करने के बाद उन्हें इतना ही मिलता था कि किसी तरह इनका पेट भरकर, पेट भर चावल और सोने की एक जगह हासिल कर ले। मेरी समझ में नहीं आता कि वे कैसे अपना काम चलाते थे। तो रिक्शा खींचने वाला देखिए बनाया है फोटो। तो देश को एकीकृत करने की अपनी कोशिशों के बावजूद कुओमिंतांग अपने संकीर्ण सामाजिक आधार और सीमित राजनीतिक दृष्टि के चलते असफल हो गया। सन यात सेन के कार्यक्रम का एक बहुत बड़ा हिस्सा पूंजी का नियमन और भूमि अधिकारों में बराबरी लाना कभी अमल में नहीं आया, क्योंकि पार्टी ने किसानों और बढ़ती असामाजिक भेदभाव उसकी अनदेखा की और इसने लोगों की समस्याओं पर ध्यान देने के बजाय फौजी व्यवस्था पर सौंपने की ओर ज़्यादा प्रयास किया। इस कालखंड को आप बिल्कुल ही याद कर लेंगे। जापान वाला कालखंड है एक तरफ, चीन का कालखंड है। अफीम का युद्ध याद कर लेंगे कि अठारह से 60 ईस्वी में होता है। जापान में मेजी पुनर्स्थापना अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में होता है। ठीक है, चीन और जापान के बीच जो युद्ध होता है वह अठारह सौ चौरानवे से उन्नीस सौ पंचानवे के बीच होता है एक युद्ध, और एक युद्ध होता है 1904 से 1905 के बीच में होता है, जो जापान और रूस के बीच होता है।
पहला विश्व युद्ध को भी याद कर लेंगे कि 1914 से 1918 ईस्वी तक होता है, ठीक है। और सभी पुरुषों को जापान में मत देने का अधिकार 1925 ईस्वी में मिला था। तो इस तरह से आप इस कालखंड को याद कर लेंगे।